दोस्तों, आज का वीडियो में चर्चा करने वाले हैं कि बिजली कनेक्शन में जितना लोड लिए हैं, क्या उस लोड से अधिक तो यूज नहीं कर रहे हैं। कनेक्शन लेते समय हमारे घर में यूज इलेक्ट्रिकल अप्लायंस के अनुसार लोड वन किलोवाट, टू किलोवाट इत्यादि लिए हुए रहते हैं। अगर हमारे द्वारा अधिक यूज कर रहे होंगे तो हमें पेनाल्टी का भुगतान करना पड़ेगा। तो दोस्तों, आज का वीडियो में इसके बारे में जानेंगे। नमस्कार दोस्तों, इस चैनल mahli tech info में स्वागत है। यह वीडियो कभी न कभी आपको काम आएगा। चलिए दोस्तों, इससे शुरू करते हैं। इसे जानने के लिए दोस्तों, आपके यहाँ विभाग की ओर से मीटर लगा हुआ होगा। उस मीटर का डिस्प्ले में देखेंगे और जानेंगे। उस डिस्प्ले में बहुत सारा पैरामीटर्स दिखाई देगा, लेकिन मुझे कितना लोड यूज हो रही है उसे जानेंगे। जानने से पहले यह जानकारी जरूरी है। MD या Maximus Demand होती है, यह MD ही कितना लोड यूज हो रहा है उसे बताती है। जब मीटर में ऑटोमेटिक डिस्प्ले में लाइट आ जाती है तब उस पर MD किलोवाट लिखा हुआ नजर आएगा, जो Maximus Demand होती है। यह MD ही बताती है कि आपके यहाँ कितना लोड यूज हो रही है। इस मीटर में देखकर जानेंगे यह के डब्ल्यू एच है, यह आपके द्वारा कितना बिजली इस मंथ यूज किए हैं यह शो हो रही है। यह किलोवाट बी पी वन पिछले मंथ का रीडिंग है। इसके बाद के वी एच रीडिंग है, यह reading L T I L T I एवं एच टी कनेक्शन का बिलिंग पैरामीटर है। इसके बाद दोस्तों, यह पैरामीटर MD किलोवाट है, जो आपके यहाँ कितना लोड है यह बताती है। इसमें 0.54 किलोवाट है, यह 1 किलोवाट से भी कम यूज हो रही है। इस प्रकार आप लोग अपने अपने मीटर में देखकर जानेंगे कि कितना यूज हो रही है। कुछ देरी के बाद MD kilowatt B P one आएगा, जो पिछले मंथ में कितना यूज किए थे यह रीडिंग है। अगर दोस्तों रीडिंग का सारा पैरामीटर को जानना चाहते हैं तो इस चैनल में ऑलरेडी वीडियो अपलोड किया हुआ है, उसे देखकर सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपका कनेक्शन में कितना लोड लिया हुआ है यह पता नहीं है तो आप विभाग की ओर से जो बिजली बिल मिलती है उस पर्ची में लिखा हुआ रहता है, जो इस विपत्र में देख सकते हैं। दोस्तों, स्वीकृत लोड से अधिक यूज हो रही है तो आपको बढ़ा लेना होगा। अगर आपका लोड एक किलोवाट तो टू किलोवाट लोड करा ले और पेनाल्टी से बचे। दोस्तों, आज का वीडियो कैसा लगा, उम्मीद करता हूं कि आप लोगों के बेनिफिट साबित हुई होगी। तो इस चैनल को सब्सक्राइब, शेयर, लाइक जरूर करें, जिससे इस प्रकार का बेनिफिट वीडियो बनाने में प्रोत्साहन मिल सके। इस चैनल पे बने रहने के लिए धन्यवाद।